हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक और इंटरेस्टिंग सी कहानी। तो वो कहानी जानने के लिए आप लास्ट तक बने रहें इस वीडियो में। तो ये मैं पंचतंत्र की बुक से बताने वाली हूँ आपको, जो मैं दो वीडियो पहले बना चुकी हूँ पंचतंत्र की बुक से पढ़ के मैं कहानी, और ये है तीसरी। तो आज की कहानी है एक लोमड़ी और अंगूर की कहानी, The Fox And The Grapes. तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग हमारी इंटरेस्टिंग सी कहानी। तो कड़ी धूप में एक लोमड़ी दाख का बारी देखा। दाख का बारी क्या होता है? अंगूर की, अंगूर का बगीचा। वो लोमड़ी ने देखी तो जैसे ही देखी वो इतने रसीले और इतने पके हुए और बैंगनी रंग के थे। वो एक ऊँचे पेड़ में लत के द्वारा वो अंगूर पूरा उस पेड़ में पूरा अच्छे से लपटाया हुआ था उसमें, और देखने से इतने रसीले उसको लग रहे थे, पूरे पके हुए रसीले और गोल मटोल अंगूर। और जैसे वो देखी तो अंगूर देखते ही उसके मुंह में पानी आ गया और उसे तेज़ी से भूख लग गई उसको, उस लोमड़ी को। तो वो क्या किया कि सोच रहा है और देख रहा है और उस रसीले अंगूर को कि देखने में कितने रसीले, कितने मीठे लगेंगे खाने में। तो उसको खाने का मन करने लगा, भूख लग गया उसको। तो वो वो क्या की कि ज़ोर से छलांग लगाई, ज़ोर से उछली और तोड़ने का कोशिश की उस अंगूर को ताकि वो खा सके। लेकिन पहली बार कोशिश की, असफल रह गई। फिर से कोशिश की, फिर से असफल रह गई। फिर से वो लास्ट टाइम कोशिश की और वो तेज़ी से दौड़ने के लिए, अपना गति को बढ़ाने के लिए आगे पीछे होकर के वो दौड़ से दौड़ करके छलांग लगाई, ऊपर से एकदम कूदी ऊपर में। और जैसे ही वह कूदी ना तो वो पूरी तरह से असफल हो गई। वो पहुंच ही नहीं पाई उस अंगूर तक, क्योंकि वो बहुत ऊंचे में थे। जो अंगूर था वो लत से ऐसा उसमें पूरा लपटाया हुआ था उस पेड़ में कि लोमड़ी उस तक पहुंच ही नहीं पाई। बहुत कोशिश की लेकिन नहीं पहुंच पाई। और वो पूरा सैड हो गई कि और सोचने लगी कि दिखने में तो लग रहे हैं लेकिन रसीले और मीठे नहीं होंगे।
वो ये सोच ली, क्योंकि वो हार मान गई थी तो बोली कि मन में बोली थी अपना कि कोई फ़ायदा नहीं यहाँ रुकने से, मैं अपना समय बस बर्बाद कर रही हूँ यहाँ पर। चलो चलते हैं यहाँ से, ये ये फल मीठे नहीं हैं, अंगूर मीठे नहीं हैं और रसीले नहीं होंगे, हमको लगता है ऐसा। और वो हार मान गई, बस वो निकल गई अपने घर की ओर, चली गई। तो आज का सीख जो है, इससे हम लोग को ये सीख मिलता है कि कोई भी कोई भी काम को अगर, कोई भी काम को आसानी से अगर हम नहीं कर पाएँ या फिर छोड़ दिए, गिव अप कर लिए हम लोग कोई भी काम को, तो हम लोग किसी भी चीज़ का जो, जिस चीज़ के लिए, इनके लिए हम लोग छोड़े हैं जो काम, अगर वो चीज़ का छोड़ दिए तो हम लोग उसका अच्छाई नहीं जान पाएंगे, क्योंकि हम लोग हार मान गए हैं कि ये हमसे होगा ही नहीं है, ये नहीं होगा, ऐसे करने लगे तो उस चीज़ का अगर हम लोग जान ही नहीं पाएंगे उसका क्या अच्छाई है उस उस चीज़ का, तो हम लोग तो गिव अप कर ही लेंगे ना, आसानी से गिव अप कर लेंगे कि नहीं हो पाएगा। इसलिए हम लोग को हार नहीं मानना चाहिए। कोई भी काम अगर कर रहे हैं हम लोग तो आगे बढ़ते रहना है, कोशिश करते रहना है। हार होगा एक ना एक दिन ज़रूर से जीत होगा हम लोग का। तो ये था आज का सीख हम लोग का। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो thank you.